मेरठ जिले में एक महिला अधिवक्ता संदिग्ध परिस्थितियों में जली हुई अस्पताल में हुई भर्ती। सूत्रों की माने तो महिला अधिवक्ता को उनके पति ने सैनिटाइजर डालकर जलाया है। महिला अधिवक्ता के जलने की सूचना जब उसके साथ ही प्रैक्टिस करने वाले अन्य साथी अधिवक्ताओं को हुई तो उन्होंने मीडिया और पुलिस अधिकारियों को इसकी जानकारी दी। एसपी देहात ने घटना का संज्ञान लेते हुए थाना पुलिस को कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। वही घटना को 24 घंटे तक पुलिस से छिपाए रखने पर और अधिक संदिग्ध प्रतीत होती है। महिला अधिवक्ता करीब 70 फीसदी तक जल चुकी है। उसका गंभीर हालत में अस्पताल में इलाज हो रहा है। जानकारी के अनुसार थाना खरखोदा की काशीराम आवासीय कॉलोनी में एक महिला अधिवक्ता अपने पति और ससुरालियों के साथ रहती है। महिला अधिवक्ता जिला बार एसोसिएशन की सदस्य भी है। बताया जाता है कि कचहरी में महिला की गिनती तेज तर्रार अधिवक्ताओं में होती है। पारिवारिक सूत्रों के मुताबिक महिला अधिवक्ता घर में चाय बना रही थी, जिस दौरान उसका कुर्ता जल गया, जिसके बाद महिला अधिवक्ता भी जल गई। जबकि वही दूसरी और अन्य सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार महिला अधिवक्ता को उसके ससुरालियों ने सैनिटाइजर डालकर जलाया है। महिला अधिवक्ता जिंदगी और मौत से लड़ रही है। उसको हापुड़ रोड स्थित मुस्कान नर्सिंग होम में भर्ती कराया है। इस घटना को परिवार वालों और ससुराल वालों ने अभी तक छिपा कर रखा था, लेकिन शाम को जब इसकी सूचना महिला अधिवक्ता के साथ प्रैक्टिस करने वाले अन्य साथी अधिवक्ताओं को लगी तो उन्होंने इसकी पूरी जानकारी की। मामला संज्ञान में आने के बाद एसपी देहात अविनाश पांडे को इसके बारे में बताया। इस घटना के बारे में अधिवक्ता रामकुमार शर्मा ने बताया कि इससे अधिवक्ता समाज में रोष व्याप्त हो गया है और हम पुलिस प्रशासन से मांग करते हैं कि तत्काल आरोपियों के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत कर उनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित कराए, अन्यथा कल अधिवक्ता समाज प्रखर रूप से रोष व्यक्त करने को मजबूर होगा। उन्होंने कहा कि अगर महिला अधिवक्ता के साथ हुई घटना दुर्घटना है तो उसकी जानकारी थाना पुलिस को क्यों नहीं दी गई। इस बारे में जब सीओ किठौर दिवेश सिंह से बात की गई तो उन्होंने बताया कि महिला खाना बनाते हुए खुद जली है, दोनों की लव मैरिज है। अब देखना ये होगा कि महिला को कब तक न्याय मिलता है या ये भी दुर्घटना बताकर जांच पूरी कर ली जाएगी।
महिला वकील को जलाने का मामला सामने आ रहा है, क्या पूरा मामला है, क्या उसका प्रोफाइल है?
एक महिला एडवोकेट हैं, वो जली हुई अवस्था में, अर्ध जली हुई अवस्था में हॉस्पिटल में एडमिट हैं, जिनका मेमो थाने पे गया। तो दरोगा जी जांच के लिए गए तो जानकारी हुई कि उनको खुद उन्होंने बयान करा कि गैस पे काम करते समय कल रात में 11 बजे उनका पल्लू छू गया था, जिससे आग लग गई। जिनके पति ने आग बुझाते समय उनके पति भी जल गए हैं, दोनों लोग हॉस्पिटल में एडमिट हैं। उन्होंने किसी के जलाने के ऊपर आरोप नहीं लगाया, उन्होंने साफ बताया कि वो आग स्वयं के लगी है और खाना बनाते समय लगी है।
सर बताया जा रहा है इनकी लव मैरिज है।
हाँ, लव मैरिज है इनकी।
लव मैरिज है, लेकिन दोनों पक्ष आपस में सहमत हैं, कोई किसी पे उनका कोई आरोप नहीं है।
लगभग कितने परसेंट जली हुई है महिला सर ये?
अब ये तो डॉक्टर साहब बता पाएंगे, काफ़ी जल गई हैं।
सर किस थाने का मामला?
ये थाना खरखौदा का है।